उधारन एक प्रश्ण एक व्रित्त का व्यास 14 सेंटीमीटर है व्रित्त की परीधी एवं छेत्रफल ग्याद कीजिए इस प्रश्ण में एक ऐसे व्रित्त की परीधी एवं छेत्रफल ग्याद करना है जिसका व्यास 14 सेंटीमीटर है तो व्रित्त का व्यास बराबर चवदा सेंटी मीटर तब वृत्त की त्रिज्या कितनी होगी? वृत्त की त्रिज्या आर बराबर होगा व्यास का आधा याने की चवदा बटे दो इससे हमें मिला साथ सेंटी मीटर अब हम वृत्त की परीधी और उसका छेत्रफल ग्याद कर सकते हैं हम जानते हैं कि वृत्त की परीधी बराबर होता है टू पाई आर टू पाई का मान हम लिख लेते हैं बाईस बटे साथ और त्रिज्या का मान होगा साथ सेंटी मीटर सरल कर लें इसे साते कम साथ हमें क्या मिला? दो गुनेद 22 इसका परीधी हमें बिल गई वृत्त की परीधी बराबर 45 cm चलिए अब हम वृत्त का छेत्रफल ग्याद कर लेते हैं वृत्त का छेत्रफल बराबर होगा पाई आर का वर्ग पाई का मान रख ले 22 बटे 7 और त्रिज्या हमारे पास है 7 cm तो हो गया 7 का वर्ग इसे सरल करने के लिए हम 7 के वर्ग को लिख लेते हैं 7 गुने 7 7 एकम 7, 7 एकम 7 हमें क्या मिला? 22 गुने 7 जिसका मान होगा 154 वर्ग सेंटी मीटर तो इस प्रकार हमें वृत्त की परीधी प्राप्त हुई 44 cm और वृत्त का छेत्रफल मिला 154 वर्ग सेंटी मीटर 60 जरत प्र कराइब को अ कीचिते प्राप्त का शिस्थ सेंटी मान होगा कј hen उि çaए modern